पारुक अब्दुल्ला बोले जमू कश्मीर आतंकी हमले की जांच अंतराश्ट्य एजेंसियां करें एक दे पहले दो टूरेश्ट पर आतंकीयों ने फाइरिंग की भाजपार नेता को गोली मारी जमू कश्मीर की पूर्व मुखमंत्री और नेशनल कॉन्फरेंस की अध्यक्ष पारुक अब्दुल्ला ने शोफिया और अनंत नाग में हुए आतंकी हमलों पर प्रतिक्रियती है उन्होंने कहा कि अंतराश्टिये जांच एजनसियों को इस मामले में जांच करनी चाहिए ऐसी घटनाओं से टूरिजम सेक्टर पर असर पड़ रहा है जमू कश्मीर में शनीवार को 18 माई की राद एक घंटे के भीतर दो जगए आतंकी हमले हुए थी पहली घटना अनंतरना के पहल गाओं के पास एक ओपन टूरिस्ट केम्प में हुई थी यहां आतंकियों ने एक टूरिस्ट कपल को गोली मार दी थी पदी पतनी रिसॉर्ट में रुके हुए थी उनकी हालत इस्थिर है कपल राइस्थान के जैबुर का रहने बारा है इस घटना के कोछ देर बाद सुफियां के हीर पोरा में रात करीब ताड़े 10 बजे आतंकियों ने लोकल भाजपा नेता एजाज एहमद शेक को गोली मारी थी एजाज एहमद को अस्पताल ले जाया गया था जहां उन्होंने दम तोड़ दिया एजाज एहमद पूर्विसरपंच थी अब्दुल्ला ने कहा हमला किसी ने भी किया हो चांच जरूर होनी चाहिए पारुक अब्दुल्ला ने कहा कि आतंगबाद अभी भी यहां मौजूद है चाहिए भाजपा नेता और पूर्वसरपंच थी अजाज एहमद शेक किसी भी पार्टी की सदसे हो या कोई आम आदमी अगर किसी को निशाना बनाया जा रहा है तो मामले की जाच होनी चाहिए चाहे उन्हें आतंगबादियों ने मारा हो या यहां के लोगों ने परेटन उद्योग पर प्रतिकुल प्रभाव पड़ेगा पारुक अब्दला ने कहा कि इस तरह के हमलों से जमू कश्मीर में परेटन उद्योग पर असर पड़ेगा पहल गाउं में परेटन उद्योग अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजिनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतन कि बइपाइ